बड़ी खबर श्रीनगर से जहाँ पर पुलिस कॉंस्टेबल अली मोहम्मत की हत्या का सुरक्षावलों ने बदला लिया जिहां हत्या में शामिल दो टियारेफ आंतंग की एक का नाम इकलाख बताया गया वे उसके साथी सहित श्रीनगर एंकाउंटर में मार गिराया गया नमस्कार मैं जान भी गुपता और इस समय आप सब जुड़ चुके हैं साच निउस नेटवक के साथ चलिए आईए जान लेते हैं क्या है पुरी खबर जो इस समय श्रीनगर से सामने निकल कर आ रही है पर हमला करने वाले आंतंकियों के लिए अब कोई माफी नहीं है अब ऐसे आंतंकियों को बक्षा नहीं जाएगा जानकारी हो कि ड्यूटी के धुरान या फिर ड्यूटी देकर घर लोट रहे पुलिस सेना वे सीयार पीएफ के जवानों पर पीछे से हमला करने वाले अंतंकियों को ढूंड कर निकाला जा रहा है और एंटी टेरर ओपरेशन के खिलाफ इंका सफाया किया जा रहा है आज सुबा एक बड़ी खबर सामने आई जहां सुरक्षा बलों को एक बड़ी काम्याबी हासिल हुई है अगर आपको याद होगा कुछ दिन पहले एक दुखुत समचा जो की अनंतनाक जिले से सामने आया था हमने आप तक ये खबर पॉन्चाई थी कि अनंतनाक जिले के हसन पोरा इलाके में एक टेरर अटाक देखने को मिला जहां पर अनंतनकियों ने पुलिस कॉंस्टेबल अली मोहमत की हत्या कर दी थी पर आज इसी हत्या का आपको बता दे की बदला लेते हुए सुरक्षा बलों ने दो टीरेफ इंवॉल्ड टेररिस्ट को निशाना बनाया और एंकाउंटर के तहट श्रीनगर में एंकाउंटर के तहट मौत के घाट उतार दिया जहां इस एंकाउंटर से जुरी पुरी डिटेल्स आपको देते चले श्रीनगर के जकूरा इलाके से आज शनिवार सुबा बड़ी अपडेट सामने आई जब सुरक्षा बलों वे आंतंकियों के बीच करीब एक घंटा चली मुटबैर में सुरक्षा बलों ने पुलिस हेड कॉंस्टेबल अली मोहमत की हत्या में शामिल लश्कर एताइब और इनी की आगे तन्जीम दर रजिस्ट्रिंस फ्रंट यानि की टीरेफ के आंतकबादी एकलाख हजाम को और उनके साथी को डेर कर दिया दर्शको आईजीपी कश्मीर विजे कुमार ने स्वयम इस बात की पुष्टी की है ओफिशल ट्विटर अकाउंट कश्मीर जोन पुलिस से ये जानकारी हम तक पुंची है जो हम आपको बता रहे हैं IGP कश्मीर विजकुमार ने कहा कि इस एंकाउंटर में मारा गया दूसरा आंतंग की जिला पुलवामा के मंगल पोरा का रहने वाला है आदिल ढार उसका नाम बताया गया हाला कि उन्होंने ये बात भी बताई कि दोनों आंतगवादियों को मारने से पहले कईम बार इन्हें आत्मसंपन करने का मौका भी दिया गया परंतु उन्होंने हत्यार डालने से इंकार कर दिया वहीं मारेगे दोनों टीरेफ आंतगवादियों से हत्यार भी बरम्मद हुए दर्शकों इसके अलावा आपको जानकारी हो की हेड कॉंस्टेबल अली मोहमत की हत्या आतकबादियों ने 29 जन्वरी को उस समय की थी जब बिजबिहाडा, अनंतनाग मेस्थित, हसनपोरा, तबाला अपने घर लोट रहे थे पर अब पीछे से सुरक्षा बलो या फिर CRPF या सेना पर पीछे से वार करने वाले टेररिस्ट के खिलाफ एंटी टेरर ओप्रेशन जो है वो जारी है इसी के साथ ये भी बता दे कि जमुकश्मीर में आर्टिकल 370 की समापती के बाद से ही कश्मीर में सक्रिया आंतनकी संगट एन अक्टिव टेररिस्ट और्गनाजेशन वे पाकिस्तान में बैठे उनके आका बुखला गये है साथ ही अब तक सुरक्षाबलों ने तीन सालों में जिस तरह से कश्मीर में आंतगवाद पर नकेल कसी है पुलिस वे सेना के विरिष्ट अधिकारियों ने ये दावा भी किया है कि जल्द ही कश्मीर में फिर से अमन होगा और यहां के लोग भी दूसरे राज्यों की तरह बिना डर बिना खौफ रहेंगे वही कश्मीर में बदलते हालात से यहां के लोग भी खुश है फिलाल ये थी बड़ी अपडेट आपके सामने जो की श्रीनगर से सामने आई जहां पर एक एंकाउंटर के तहट दो टीरेफ अंतंकियों का सफाया कर दिया गया ये दोनों ही टीरेफ अंतंकी जो है वो हेड कॉंस्टेबल अली मोहमत की हत्या में शामिल है फिलाल आतकबाद के खिलाफ एंटी टेरर ऑपरेशन जो है वो जारी है ये बड़ी अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं ऐसे अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे उसके लिए बले रहे हमारे साथ देखते रहे सार्च नियूस नेटवर्क हमारी वीडियोस को आगे शेयर करना भी ना भूले ताकि आपके साथ साथ जम्मो कश्मीर के अन्य लोग भी अपडेटेड रह सके फिलाल बस इतना ही इंदीज अजासत जही